बिग बॉस के घर से बेगर होने के लिए इस अफते चार कंटेस्टन नॉमिनेटिड हैं और वो है राहुल वैद्दे, निकी तंबोली, विकास कुपता और देवलीना भटाचार्या अब ये चारो ही कंटेस्टन शो के लिहाद से बहुत जादा मायने रखते हैं लेकिन बिग बॉस ने जिस तरीके का दाव खेला है उससे तो साफ नजर आ रहा है कि इस हबते एक बड़ा इविक्षन देखने को मिल सकता है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि राहूल वैदे और निकी तमबोली ने एक बार घर से आउट होने के बाद दुबारा से घर के अंदर री एंट्री ली थी निकी तमबोली को वो कमवोर्ट की वज़े से पहले घर से बाहर कर दिया गया था लेकिन बाद में उन्होंने शो में री एंट्री की और अब एक बार फिर निकी तमबोली के उपर तलवार लटक रही है कि वो घर से बेघर हो सकती है वहीं खत्रे की घंटी तो देवोलीना पर भी है क्योंकि देवोलीना प्रॉक्सी बन कर आई है अजास खान की तो ऐसे में माना जा रहा था कि देवोलीना को उनके फैंस के साथ साथ अजास के फैन का भी सपोर्ट मिलेगा लेकिन ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है voting trends के अनुद्टा नमबर वन पर राहुलवैद्दे ट्रेंड कर रहे हैं यानी कि सबसे ज़ादा वोट अभी तक राहुलवैद्दे को मिले हैं और कहीं न कहीं ये बात राहुलवैद्दे भी जानते हैं कि वो घर से अभी आउट नहीं होने वाले हैं वहीं बात करें वोटिंग ट्रेंड में दूसरे नंबर की तो दूसरे नंबर पर वोटिंग ट्रेंड में चल रही है विकास गुपता विकास गुपता ने जिस तरीके से अपना सिंपती कार्ड खेला है और जिस तरीके से उन्होंने घर को मैनिपलेट किया है वो कहीं न कहीं अपने बिल्कुल सही सुना रिपोर्ट के अनुस्तार मेकर्स एजास खान की री एंट्री को लेकर कोई पैसला नहीं कर पा रहे हैं और माना जा रहा है कि अब एजास खान की शो के अंदर दुबारा से एंट्री नहीं होगी जिसके चलते इस अफते देवोलीना को घर से बाह कराएं देवोलीना को घर से बेघर होना पड़े तो ये थी बिग बॉस से जुड़ी हमारी एक खास रिपोर्ट आपको मारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा लेटेस अबडेट्स के लिए आप हमें ट्विटर फेस्बुक अंस्टराम पर भी सकते हैं